Friends, welcome to my channel, here is Parminder. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इस एम्ब्रॉयडरी वाले शर्ट का Neck Design, जिसके नीचे से एम्ब्रॉयडरी चौरस है। तो इसके लिए हम एक ख़ास Neck Design बनाएंगे जो नीचे से चौरस होगा। वी Neck Design तो मैं आपके साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ। तो ये हमने साढ़े सात इंच चौड़ाई में Bukram काट के रखी हुई है। मैं हमेशा साढ़े सात इंच का एक पीस काट के रखती हूँ Neck Design बनाने के लिए। साढ़े पाँच इंच गले की चौड़ाई रखनी है तो ये पौने तीन इंच पर मैंने निशान लगा लिए हैं। Bukram डबल है तो पौने तीन इंच पर निशान लगाएंगे। ऊपर से मैंने Neck Design जब भी काटती हूँ, मुझे ऊपर वाला में जो एक्स्ट्रा बचता है वो साथ में ही आगे वाले गले में अटैच कर लेती हूँ, उसको वेस्ट नहीं जाने देती Bukram को, तो नीचे में अटैच कर लेते हैं। सात इंच गले की लंबाई रखनी है तो साढ़े सात पर निशान लगा लिया है, आधा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। अगर आप तिरछे में काटते हैं तो आठ इंच पर निशान लगाएंगे। तो देखिए ये चाहे आप आठ में करेंगे तो चाहे साढ़े सात इंच लंबाई में, तो सेम ही आएगा। तो मैं हमेशा सीधे में ही गला नाप करती हूँ। तो ये दो इंच चौड़ाई का डिज़ाइन है, तो हम इसका सेंटर करेंगे पहले इंची टेप पर और Bukram पर निशान लगा देंगे। उसके बाद आप कोई भी चाहे गुलाई में ऊपर से डिज़ाइन ड्रॉ कर लें, चाहे ऐसे कटाव में डालते हुए। तो मैंने ऐसे थोड़ा सा कटाव में डिज़ाइन ऊपर से रख कर इसको काट लिया है। Neck Design को पीछे से मार्जिन रख लिया है थोड़ा थोड़ा। तो लीजिए ये हमारा Bukram पर Neck Design कट गया है। तो अब इसे हम कपड़े पर अटैच कर लेंगे। कपड़ा जो एक्स्ट्रा बचा है उस पर साढ़े पाँच इंच पर मैंने निशान लगा लिया है। तो अब इसको यहाँ पर अटैच करना है। अगर आप बिगिनर्स हैं तो पहले आप कच्चा भी कर सकते हैं सुई धागा लेकर, तो चाहे आप ऐसे पिंस लगा लें चारों तरफ, क्योंकि जब हम सिलाई करेंगे तो आगे पीछे हो जाता है फिर Bukram. तो ये चारों तरफ मैंने पिंस लगा दी हैं। तो अब इसकी सिलाई कर लेते हैं हम। Bukram के ऊपर ऊपर सिलाई करनी है हमें, अभी नीचे नहीं करनी है क्योंकि Bukram को अटैच कर रहे हैं हम कपड़े पर, तो Bukram के साथ साथ सिलाई कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे। इसका जितना मार्जिन रखना है उतना रखकर बाकी का काट लेंगे और जहाँ पर गुलाई है वहाँ पर छोटे छोटे कट लगा देंगे, क्योंकि जब हम ऐसे इसको साइड में फोल्ड करते हैं तो फिर आसानी से कपड़ा फोल्ड हो जाता है। तो ये Neck Design का पैटर्न बनके तैयार है। तो अब इसको सेंटर में सेंटर कर लेंगे इसका और यहाँ पर कट लगा लेते हैं और नीचे भी निशान लगा देते हैं सेंटर करके बिल्कुल। तो अब इसे हम शर्ट पर अटैच करना है, तो शर्ट का भी हमने सेंटर कर लिया है। तो दोनों।
पौने तीन इंच, पौने तीन इंच पर निशान लगा लिए हैं। टोटल साढ़े पाँच इंच गला है और साइड से भी नाप लिया है, एक समान बच रहा है कपड़ा तो। तो अब इसकी गले की हम सिलाई कर लेंगे। तो पहले ये देखिए सेंटर से सेंटर मिला लिया है और साइड से चेक कर लिया है, सारा कपड़ा एक समान है। तो अब इसकी सिलाई शुरू कर देते हैं हम। अब हमें Bukram के साथ साथ सिलाई करनी है, Bukram के ऊपर सिलाई नहीं करनी है। तो देखिए ये हमने सिलाई कर लिया, पिंस निकाल लेते हैं और सेंटर में से कपड़ा काट देंगे थोड़ा थोड़ा रखते हुए और सारी गले में कट लगा लेंगे छोटे छोटे, क्योंकि इससे हमें फिर फोल्ड करने में आसानी होती है। Bukram को अब अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे बारीक बारीक छोटे बखिए की। तो इससे गले की फिनिशिंग भी अच्छी आ जाती है और फ्यूचर में इसके कभी उधड़ने का भी टेंशन नहीं रहता है नेक का। तो लीजिए ये हमारा Neck Design तैयार है। अब सेंटर में से करके पहले ऊपर तक चेक कर लें, दोनों एक समान है ऊपर। जब अगर कपड़ा बढ़ रहा है तो उसे काट दीजिएगा। तो लीजिए ये हमारा अब Neck Design बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। सो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा और इसे अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर करेंगे। Thanks for watching and subscribe my channel and press the bell icon for more and more videos. Thank you.